अस्सलाम वालेकुम, welcome to Hamara Pyara kitchen. चलिए जी, आज हम बनाएंगे हैदराबादी शादियों वाला रेड चिकन। तो यहाँ देखिए 500 ग्राम चिकन ली हूँ और जिसको बहुत अच्छी तरह से मैंने धो ली हूँ, साफ़ कर ली हूँ। यहाँ देखिए एक नींबू का रस डाल देती हूँ। यहाँ देखिए टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ले लेते हैं। नमक ध्यान से डालेंगे क्योंकि सॉसेस हम इसमें ऐड कर रहे हैं। यहाँ देखिए एक टीस्पून भर के मैं ले लूँगी ग्रीन चिल्ली सॉस। यहाँ पे ले लूँगी दो चम्मच में टमाटर केचप। यहाँ पे अदरक लहसुन का पेस्ट ले लेती हूँ तीन टीस्पून। यहाँ पे दो हरी मिर्चों को बारीक कट करके ले लेते हैं। बहुत सिंपल सी रेसिपी है ये। और यहाँ पे चिल्ली सॉस ले लेती हूँ मैं दो टीस्पून। आप ज़्यादा क्वांटिटी में ले सकते तो थोड़ा थोड़ा आप बढ़ा लीजिए। अब यहाँ पे देखिए दो से तीन चुटकी मैं लेती हूँ गरम मसाला पाउडर। यहाँ पे तीन टीस्पून मैं ले लेती हूँ दही। और यहाँ पे तीखी मिर्ची का पाउडर ले लूँगी एक चम्मच। यहाँ पे धनिया पाउडर लेती हूँ एक टीस्पून। यहाँ पे ज़ीरा पाउडर और काली मिरी का पाउडर दोनों आधा आधा चम्मच ले लेती हूँ, दोनों मिला के एक टीस्पून। और यहाँ पे कश्मीरी रेड मिर्च पाउडर ले रही हूँ एक चम्मच भर के। और यहाँ पे एक मीडियम साइज़ के टमाटर को मैंने पीस ली हूँ, ये इसमें डाल देती हूँ। अब यहाँ देखिए आठ से दस बादाम है मेरे पास और तीन छोटी इलायची है और यहाँ पे पाँच छः काजू है। काजू मेरे फ्राई किए हुए हैं। और यहाँ पे इसको मैं थोड़ा सा पानी डाल के इसको पीस ली हूँ। देखिए ये पेस्ट इसमें डाल देंगे, अच्छे से इसको मिक्स कर लेते हैं। रेसिपी बहुत अच्छी लगती है, ट्राई ज़रूर करना। और रेसिपी अच्छी लगेगी तो चैनल को लाइक भी करना, साथ ही में शेयर सब्सक्राइब भी करना। चलिए इसको रखती हूँ, थोड़े मसाले और ऐड करना है। तो यहाँ पे देखिए फ्राई पैन में मैं प्याज भून लेती हूँ, फ्राई कर लेती हूँ। तो यहाँ देखिए तेल को अच्छे से गर्म होने देंगे। तेल अच्छे से गर्म हो गया तो यहाँ देखिए एक बड़ी साइज़ की प्याज है तो जिसको मैंने पतले पतले पीसेस में कट कर, कट करी हूँ और यहाँ पे इनको हम फ्राई कर लेंगे। तो चलिए प्याज को बहुत अच्छे से हम सुनहरा होने तक फ्राई करेंगे। यहाँ देखिए प्याज हो गई है तो इसको निकाल लेंगे। जल्दी से निकालिए, ज़्यादा देर रखेंगे तो ये ज़्यादा डार्क हो जाएंगे। तो यहाँ देखिए प्याजों को निकाल ली हूँ, ठंडा हो गया। यहाँ पे हाथों से इसको क्रश कर लेते हैं और ये हम अभी चिकन में ऐड करेंगे। बहुत ज़बरदस्ती बनती है, बनाना ज़रूर। यहाँ पे दो से तीन चुटकी रेड ऑरेंज कलर ले रही हूँ मैं। अगर आपको पसंद है तो डालिए, नहीं तो कश्मीरी मिर्च से ही कलर अच्छा आता। एक टीस्पून भर के मैं देसी घी ऐड कर रही हूँ और जिसमें प्याज फ्राई करी थी ये तेल इसमें आधा डालूंगी, बाकी का नहीं डालूंगी। बाकी आपको पसंद है तो आप डालिए।
चलिए यहाँ पे बहुत अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे और एक घंटे के लिए इसको आराम देंगे। एक घंटा, दो घंटा, आपको जैसा टाइम है उस हिसाब से आप बनाइए। तो चलिए फ्राई पैन में जो तेल था उसको निकाल लिए और ये चिकन को इसमें डाल देती हूँ। यहाँ देखिए पूरा मसाला पोंछ के डाल देंगे, कुछ भी ज़ाया नहीं करेंगे। और यहाँ पे अच्छे से इसको मिक्स कर लेती हूँ मैं और फुल आंच पे इसको दो तीन मिनट हम पकाएंगे। तो यहाँ देखिए दो तीन मिनट हो गए, अच्छे से पका रहे इसको हम। तो देखिए बहुत अच्छी तरह से इसको भूनेंगे, भूनते भूनते तीन चार मिनट इसको यहाँ पे हम भूनेंगे फुल आंच पे। अब यहाँ देखिए इसको हमने फुल आंच पे भून लिए है। तो अभी यहाँ पे थोड़े देर के लिए हम चार पाँच मिनट के लिए इसको ढक्कन ढक के धीमी आंच पे छोड़ देंगे। तो ले जी ढक्कन ढक लिए हमने और यहाँ पे फिर से ढक्कन खोली हूँ। चिकन हमारा बहुत अच्छे से गल चुका है और अभी इसमें जो ग्रेवी दिख रही है ये हमें इसको ड्राई करना है। अब यहाँ पे थोड़ा देर फुल गैस को फुल करेंगे और खूब भूनते हुए ये ग्रेवी को थोड़ा सुखा लेंगे। तो यहाँ देखिए ग्रेवी बहुत अच्छे से हमारी सूख गई है। तो यहाँ पे देखिए रेसिपी तैयार है हमारी रेड चिकन। इसके ऊपर फ्रेश हरी धनिया डाल देती हूँ। अब ये देखिए यहाँ पे गैस को भी मैं बंद कर दूँगी। और आप बताना हमें आज की हमारी रेड चिकन हैदराबादी आपको कैसी लगी है। रेसिपी अच्छी लग रही तो चैनल को लाइक ज़रूर कर देना। और फिर हम नेक्स्ट रेसिपी में मिलेंगे, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।